नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, एक लेटेस्ट डेवलपमेंट में Indian Army ने 89 apps को बैन कर दिया है, यानी कि ये 89 apps अब Indian Army के सोल्जर्स और Indian Army के ऑफिसर्स अपने स्मार्टफोन्स में इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। इसके लिए उन्होंने कड़ी निगरानी के प्रबंध भी यहाँ पे किए हैं और अगर कोई सोल्जर या ऑफिसर इन apps को यूज़ करता हुआ पाया जाता है तो उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन भी लिया जाएगा। इस वीडियो में आपके साथ मैं बात करूंगा कि ये 89 apps कौन सी कौन सी हैं। इसमें 59 तो वही चाइनीज़ apps हैं, इसके साथ ही में कुछ और apps भी हैं, उनके बारे में आपके साथ यहाँ पे चर्चा की जाएगी। So let us begin, but before that StudyIQ Education के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें। यहाँ पर अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप लॉन्च हो चुकी है जिसके ऊपर UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप घर बैठकर ही प्री और Mains दोनों की तैयारी कर सकते हैं। All right, let us see this. So ये बिल्कुल एक लेटेस्ट न्यूज है। Army asks soldiers officers to delete Facebook and Instagram accounts, uninstall 89 apps. ये जो 89 apps हैं इसमें 59 तो वही चाइनीज apps हैं जो कि हाल ही में भारत सरकार ने बैन की थी, लेकिन इसके साथ ही में यहाँ पर सोशल मीडिया की जो apps हैं उनको भी यहाँ पर बैन करने की बात की है। Indian Army ने उनको डिलीट करने की बात की है, फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह वगैरह। ये बेसिकली ये जो फैसला लिया गया है, ये इसमें कहा गया है कि they have to delete their Facebook and Instagram accounts as well as 89 apps from their mobile phones before July 15। जुलाई 15 के पहले पहले आपको ये कदम ले लेना है। सो, ऐसा नहीं कि ये आर्मी पहली बार कर रही है। आर्मी ने नवंबर में भी पिछले साल बोला था that you have to avoid the use of WhatsApp for official work while asking senior officers holding sensitive appointments to delete their Facebook accounts, कि आप व्हाट्सएप का भी कम से कम इस्तेमाल करेंगे, स्पेशली अगर ऑफिशियल वर्क के लिए तो आप उसको बिल्कुल ही इस्तेमाल नहीं करेंगे। और जो ऑफिसर्स कुछ सेंसिटिव अपॉइंटमेंट्स होल्ड करते हैं, यानी कि कुछ सेंसिटिव एरियाज में अपॉइंटमेंट्स होल्ड करते हैं, तो उनके फेसबुक अकाउंट्स को भी यहाँ पे डिलीट किया जाएगा। ये फैसला आर्मी ने पिछले साल लिया था। अभी यहाँ पर जो लेटेस्ट फैसला है इसमें 89 apps को जो डिलीट करने की बात की है, आप देख सकते हैं एएनआई का ट्वीट है ये। और ये 89 apps में 59 तो चाइनीज़ apps ही हैं, लेकिन जो इसमें 30 नई ऐड की गई हैं, मैं उनके ऊपर आपका ध्यान लाना चाहूँगा। मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स में यहाँ पर वाइबर, उसके बाद हाइक, उसके बाद यहाँ पर टिकटॉक तो है ही जो कि चाइनीज़ ऐप थी, जूम को भी बैन कर दिया गया है। गेमिंग apps में पबजी को बैन कर दिया गया है, क्लैश ऑफ किंग्स को बैन किया गया है। यहाँ पर डेटिंग ऐप में टिंडर, उसके बाद आगे भी और सारी हैपन, ओके क्यूपिड, इन सभी apps को यूज़ करने के लिए भी यहाँ मनाही कर दी गई है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये वाली फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट को भी आर्मी यूज़ नहीं कर सकती है।
फर्दर यहाँ पर ब्लॉगिंग साइट्स हैं कुछ टम्बलर, रेडिट के नाम से जो काफ़ी फेमस हैं, इनको भी यहाँ पर बैन कर दिया गया है। So this is a very very important development जो कि हुई है अभी आर्मी में, राइट। सवाल ये आता है कि आर्मी ने ऐसा फैसला क्यों लिया है। देखिए यहाँ पर जो उन्होंने जस्टिफिकेशन दी है वो तो मैं आपके सामने पेश करने ही वाला हूँ, लेकिन इसके साथ ही में कुछ पहले भी, इसके पहले कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जिसको लेके आर्मी काफ़ी चिंतित थी और ये फैसले यहाँ पे लिए गए हैं। यहाँ पर इन्होंने जो फैसला दिया है वो कहा है कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से and leakage of sensitive data को प्रिवेंट करने के लिए the army said those who do not follow the order will face strict action. यानी कि बेसिकली सुरक्षा के प्रबंधों को और मजबूत करने के लिए और सेंसिटिव डेटा के लीकेज को प्रिवेंट करने के लिए ये फैसला यहाँ पर लिया गया है। फर्दर एक आर्मी ऑफिसर का ये स्टेटमेंट है, The directive has been issued because there has been an exponential increase in the number of military personnel being targeted online by intelligence agencies of Pakistan and China. तो जो उनकी खुफिया एजेंसीज हैं वो हमारे मिलिट्री पर्सनल को टारगेट करती हैं ऑनलाइन, और यहाँ पर सबसे प्रमुख तौर पे पाकिस्तान और चाइना की इंटेलिजेंस एजेंसीज इस काम में लगी हुई हैं। हेंस ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था जिसकी यहाँ पर आवश्यकता हमें यहाँ पर थी, राइट। यहाँ पर आर्मी ने, आपको बता दूं मैं, अभी तक आर्मी ने फेसबुक को अलाउ किया हुआ था, लेकिन कुछ प्रतिबंध के साथ, मतलब कि कुछ लिमिटेशन थी, कुछ सीमा थी, उसके बाद आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने कहा था कि army, I am telling you this before this particular ban, इसके पहले जो इन्होंने कहा था कि आप अपनी लोकेशन का डिस्क्लोजर नहीं कर सकते, आप अपनी यूनिफॉर्म में, अपनी यूनिफॉर्म में पिक्चर पोस्ट नहीं कर सकते, ये सब चीज़ों की मनाही थी। लेकिन अब एक कंप्लीट ब्लैंकेट बैन लगा दिया गया है फेसबुक के ऊपर, जो कि Indian Army में सर्व करेंगे वो इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, राइट। यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, कुछ उदाहरण, कुछ हमारे साथ कुछ हिस्टोरिकल चीज़ें ऐसी हुई थी। यहाँ पर अगर आप देखें 2015 में ये न्यूज़ आई थी, 3 army officers suspected of disclosing military info on Facebook. यहाँ पर जो 3 आर्मी के ऑफिसर थे उनमें एक कर्नल रैंक के थे, एक मेजर रैंक के थे और एक लेफ्टिनेंट रैंक के थे, यानी कि सभी के सभी यहाँ पे गेजेटेड ऑफिसर्स थे। और गेजेटेड ऑफिसर्स यहाँ पर बेसिकली झांसे में आ गए थे, जिसकी वजह से ये क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को इन्होंने लीक किया था on their social media platforms. इनके ऊपर कोर्ट मार्शल का यहाँ पर कार्रवाई की गई थी। यहाँ पर इनके ऊपर जो कार्रवाई की गई थी of giving out parts of the ORBAT in clear violation of laid down security protocols. So this is one such example जिसको आर्मी ने ध्यान में रखा था, जिसके चलते फेसबुक को रिस्ट्रिक्शंस के साथ चलाया गया था, लेकिन अभी इस चीज़ को और बढ़ा दिया गया है। और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैं आपके सामने एक और एग्जाम्पल पेश करना चाहूँगा जो कि 2018 का एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये इंडियन एयरफोर्स के एक ग्रुप कैप्टन हैं अरुण मारवा, जो कि आईएसआई के द्वारा ब्लैकमेल किए गए थे। और ये ब्लैकमेलिंग अक्सर कैसे होती है, पाकिस्तानी एजेंट्स वो लड़कियों की तरह पोज करते हैं और इनके साथ रिलेशनशिप में आने की बात करते हैं। सो इस चीज़ का गलत इस्तेमाल करते हुए बेसिकली यहाँ पर Indian Army के कुछ ऑफिसर्स या इंडियन मिलिट्री के कुछ ऑफिसर्स झांसे में आ जाते हैं और क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को गलती से लीक कर देते हैं। ये जो इंसान थे इनको इसके बाद अरेस्ट किया गया था दिल्ली पुलिस के द्वारा for leaking classified information to a woman. He fell for the oldest trick of Pakistan ISI. In fact यहाँ पर जो ये केवल आर्मी में ही नहीं और एयरफोर्स में ही नहीं, नेवी ने भी पिछले साल यहाँ पर फेसबुक को बैन किया था, स्मार्टफोन्स के यूज़ को बैन किया था at dockyards on board warships, यानी कि आप यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वहाँ पर भी उन्हें कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिली थी जहाँ पर कि क्या हुआ था, कुछ sailors from Vizag, Karwar and Mumbai based hawala operator were arrested for allegedly leaking information to Pakistan after being lured into online relationships. तो अक्सर ये ट्रिक जो है पाकिस्तान अपनाता है कि ऑफिसर्स को या फिर सीनियर ऑफिसर्स को ऑनलाइन रिलेशनशिप्स के एक टेम्पटेशन देके उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश करता है। ये ऑपरेशन जब बेसिकली पकड़ा गया था तो यहाँ पे सीआईए और साथ में नेवल इंटेलिजेंस ने आंध्र प्रदेश के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के साथ मिलकर इस पूरे एस्पियोनाज रैकेट को बस्ट किया था। उस टाइम पर भी ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी कि इंडियन नेवी ने फेसबुक को बैन कर दिया है। लेकिन आज की डेट में ये डेवलपमेंट और भी ज़्यादा अहम हो जाती है बिकॉज यहाँ पर इसमें 59 apps हैं और फेसबुक इंस्टाग्राम के साथ कई सारी और apps हैं जिनके ऊपर प्रतिबंध लगाए गए हैं। सो, इसी के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.